दोस्तों, गर्मियों में कभी-कभी होता है कि कोई भी सब्ज़ी खाने की इच्छा नहीं होती है और ऐसे में हम आलू का अगर ये bhujiya बनाते हैं तो ये बहुत ही लाजवाब लगता है और इसको आप देखते ही देखते बिना रोटी चावल के ऐसे ही आप चट कर जाइएगा। तो चलिए बनाते हैं ये सुपर टेस्टी aloo ki bhujiya. इसके लिए हमने लिया है पाँच आलू और अब इसका हम छिलका जो है हटा लेंगे। छिलने की सहायता से आपको जैसे सुविधा लगे वैसे छिलका इसका हटा सकते हैं, चाकू से भी हट सकता है। तो इस तरीके से हम सारे आलू का छिलका हटा लेंगे। उसके बाद हम इसको बारीक बारीक कट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे, थोड़ा मोटा ही रहेगा। इस तरीके से आप चाहें तो लंबे आकार में भी कट कर सकते हैं, आपके पसंद पे है। और इसके बाद इसको हम दो तीन पानी से धो लेंगे अच्छे से। फिर पैन चढ़ाएंगे मीडियम फ्लेम पे। एक चम्मच मस्टर्ड ऑयल डालने के बाद हम उसमें डाल दिए हैं एक चम्मच चने की दाल। तेल गर्म होने के बाद डाले हैं और गैस का फ्लेम जो है अभी लो कर लिए हैं। और ज़रा सा चना चटकता है तो उसके बाद डाल देंगे हम आधा चम्मच urad dal और इसको भी हम थोड़ा सा चला लेते हैं। और इसके बाद हम डाल देंगे इसमें एक चम्मच भर के धनिया, आधा चम्मच डालेंगे jeera साबुत और उसके बाद आधा चम्मच डाल देंगे हम methi दाना। methi जो है ये ऑप्शनल है, आपको पसंद हो तो डालिए वरना आप स्किप कर सकते हैं। और इसके बाद हम इसको कुछ सेकेंड जो है चला के चटका लेंगे और फिर डालेंगे आधा चम्मच हम इसमें सौंफ। सौंफ डालने से इसका जो bhujiya है आलू की उसका स्वाद बहुत ही ज़बरदस्त हो जाता है। उसके बाद से हम डाल देंगे करीब चार से पाँच इसमें लाल मिर्ची सूखी वाली और फिर दस से बारह हमने लहसुन की कलियाँ इसमें डाल दी है। और इसको हम अब अच्छे से करीब एक से दो मिनट तक रोस्ट कर लेंगे लो फ्लेम पे ही। और इसके बाद हम डाल देंगे इसमें करी पत्ता। आपके पास अगर ताज़ा करी पत्ता हो तो डाल सकते हैं, हमने सूखा हुआ डाला है। तो अब इसको हम कुछ सेकंड चला लेंगे, मिला लेंगे और इसके बाद उतार के इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा जब हो जाएगा तो इसको हम पलट लेंगे मिक्सी जार में और मिक्सी जार में डालने के बाद इसको हम थोड़ा मोटा ही पीस लेंगे, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। तो देखिए बिल्कुल इस तरीके से इसको पीसना है, मोटा मोटा सा हो, ये देखिए दरदरा सा। अब चढ़ाएंगे हम कढ़ाई चूल्हे पे, इसमें डालेंगे दो चम्मच ऑयल और उसके बाद जो हमने आलू कट करके रखा है उसको हम हाई फ्लेम पे भूनेंगे अच्छे से। हाई फ्लेम पे ये बहुत ही आराम से भुन जाएगा, बिल्कुल कलर इसका गोल्डन करना है। और उसके पहले जब भुनना शुरू कर रहे हैं हम इसमें डाल देते हैं हल्दी, जिससे कि इसका कलर बहुत बढ़िया होगा और ये हल्दी जो है पकड़ लेगा आलू को। तो इसलिए हमने पहले शुरू में ही haldi powder जो है डाल दिया है। और अब इसको हम अच्छे से भुनेंगे जब तक ये पक न जाए। करीब नब्बे परसेंट जब ये पक जाए तो इसके बाद जो हमने मसाले पीस के रखे हैं दरदरे से उसको हम इसमें डाल देंगे। गैस का फ्लेम हमने मीडियम अब कर लिया है और मीडियम फ्लेम पे इसको दो से तीन मिनट तक हम भूनेंगे, जिससे कि आलू जो है अच्छे से पक जाए। साथ में नमक भी डाल देते हैं ताकि मसाले और आलू में जो है नमक का स्वाद अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। और फिर इसको हम ढक के करीब दो मिनट तक इसको मीडियम फ्लेम पे हम पकाएंगे। और दो मिनट के बाद देखिए ये, ये अच्छे से जो है खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त आने लगी है। तो अब इसमें हम डाल देते हैं थोड़े से करीब एक चम्मच के करीब कसूरी methi क्रश करके हम इसको डाल देंगे। साथ में डालेंगे हम थोड़ी सी धनिया पत्ती और इसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। गैस का फ्लेम हमने लो कर दिया है ताकि मसाले जले नहीं। और इसको अच्छे से मिलाने के बाद हमने गैस का फ्लेम अब ऑफ कर दिया है क्योंकि ये हमारी सब्ज़ी बिल्कुल पक के रेडी हो चुकी है। आलू भी अच्छे से पक गए हैं, आप दबा के देख सकते हैं। इसके बाद हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे अच्छे से। और ये देखिए क्या ज़बरदस्त ये aalu ki bhujiya जो है बन के तैयार हुई है। तो दोस्तों अगर आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज़ जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि जब हम नई नई recipe लाएँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। ये देखिए कितना बढ़िया पक गया है ये आलू। तो दोस्तों अगर आपने हमारा वीडियो इतना ध्यान से देखा है इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और ये देखिए क्या ज़बरदस्त ये aalu ki bhujiya बन के तैयार हुई है। तो सच कहा ना हमने, आप एक बार जब इसको बनाइएगा तो सभी पल भर में इसको चट कर जाएंगे। तो thank you.